आप देख रहे हैं दखल न्यूर्ट राममंदिर पर फैसले के खिलाफ पुनर विचार ही आचिका जम्यत ए उलेमा हिंद ने खटखटाया अदालत का तर्वादा कॉंग्रेस नेता अधीर रंजन चुअभी ने की फिरा भद्र टिक्पनी विप्त मंत्री निर्मिनासी तरमन को कहा निर्बला बीजेपी नेता सुमित्रा महाजन का खुलासा बीजेपी के खिलाफ लेदी थी कॉंग्रेस नेताओं की मदद हनी ट्रैप में कमलनास सरकार की फजी हद बड़ा सवाल किसे बचाना चाहती है सरकार और एम्बुलेंस में मरीज को लगी थी ऑक्सीजन हो रही थी काजे की तसकर नमशकार मैं हूँ शेफाली आप देख रहे हैं तकली उस खबरे मिस्तार से आयोध्या में राम मंदिर के मसलेपा सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ जमियत ए उलेमा ए हिंद ने पुनरविचार याचिका दायर की है जमियत के वकील एम सिद्धिकी ने यह याचिका दायर की याचिका के जरिये मांग की गई है कि सुप्रीम कोर्ट 9 नवंबर के अपने फैसले पर रोक लगाए आयोध्या मसले पर इस पुनरविचार याचिका में इसके लिए कई दलीले भी दी गई है किसी भी फैसले की खिलाफ 30 दिन के भीतर पुनरविचार याचिका दायर करना होती है यावधी 9 विसंबर को पूरी होगी माना जा रहा है कि इससे पहले चार-पांच याचिका दायर हो सकती हैं इन में से एक याचिका All India Muslim Personal Law Board की ओर से होगी जमियत A. Umila A. Hind की ओर से दलील दी गई है कि सुप्रीम कोट में अपने फैसले में कहा है कि मंदिर तोर कर मजदिद बनाई गई उसका कोई सबूत नहीं है वहीं सर्वोच अदालत में माना है कि 1949 में बहां मूर्तियां रखी गई साथ ही यह भी फैसले में माना गया है कि 6 दिसंबर को जो हुआ वो गलत था तो विवादित जमीन किसी एक पक्षित को कैसे दी जा सकती है जमियत के वकील M. Siddhiki ने मांग की है कि सर्वोच अदालत अपने फैसले पर इस्टे लाए और रान मंदिर निर्मान की दिशा में उठाए जा रहे कदमों पर तपकाल रोक लगाई जाए लोगसभा में कॉंग्रेस सांसत अधीर रंजन चौधरी ने अब वित्य मंत्री को लेकर अभद्र टिपनी की है चर्चा के दौरान कॉंग्रेस नेता अधीर रंजन ने निर्मला सीता रमन को निर्वला कहा इसके बाद उनके बयान पर हंगामा हुआ सुंबार को लोगसभा में कॉंग्रेस सांसत अधीर रंजन चौधरी ने एक बार फिर से विवादि टिपनी कर दी इस बार उन्होंने देश की वित्य मंत्री निर्मला सीता रमन पर की उनकी टिपनी के बाद उनका विरोज शुरू हो गया है लोगसभा में चौधरी ने निर्मला सीता रमन पर अभद्र टिपनी करते हुए उन्हें निर्मला कहा पहले भी वे इस तरह अभद्र बयान बरजी कर चुके हैं बवाल मचने पर वे सफाई देते रहे कि उनकी हिंदी खराब है इसलिए बोलने में इस तरह की गलतिया हो जाती है लेकिन उनके ताजा बयान ने तूल पकड़ लिया है चौधरी ने कहा आपके लिए रिस्पेक्ट तो है लेकिन कभी कभी सोचता हूँ कि आपको निर्मला सीता रमन की जगहा निर्मला सीता रमन कहना ठीक होगा की नहीं आप मंतरी पत पे तो हैं लेकिन जो आपके मन में है वो कह भी पाती है या नहीं बीजेपी की सीनियर नेता और पूर्व लोग सभाध्यक्ष सुमित्रा महाजन अपनी ही पाती के खिलाफ कॉंग्रेस की मदद लेती थी सुमित्रा महाजन ने इन दौर में एक कारेकरम के दौरान इस बात का खुलासा किया और कहा कि जब सवाल इन दौर का हो तो सब कुछ करना पड़ता है कई मरतबा आम लोगों को लगता है कि दोनों ही पार्टियों के नेता एक सही है इसका खुलासा खुद बीजेपी की सीनिया लीडर सुमित्रा महाजन ने किया सुमित्रा महाजन ने राजपाल लाल जी ठेंडन की मौचूद्धी में एक राज खुला और कहा मेरी सरकार के खिलाफ मैं नहीं बोल सकती थी कोई बात उठाने के लिए मैं जीतु पटवारी और दुल्सी सिलावत को धीरे से कहती थी कि तुम करो कुछ महाजन ने कहा कि जीतु पटवारी में मेरा शिष्ष बनने के सब ही बुड़ है महाजन के बारे में पटवारी ने कहा कि हम राज में टाउं से अपनी पूर्टी का मौ मुश्किल से छूटता है लेकिन ताई इतनी सहज और सरल है कि उन्होंने इसे छोड़ने में मिनिट भर का भी वक्त नहीं लगाया कुर्व लोग सभा अध्यक्ष सुमित्रा महाजन ने कहा कि पाति का सवाल नहीं जब शेहर का विकास करने निकलते हैं तो सब एक जोट रहते हैं यह इस शेहर का स्वभाव है संवाग कई है प्रयोक और कर पठवारी में बहतर कारे किया है पठवारी में स्वागत भाषन देते हुए कहा कि राजपल बेहत सहज और सरल वेस्टित के धनी हैं उनसे पहली बार जब एरपोर्ट पर मुलाकात हुई तो उन्होंने कहा था कि मैंने आपके बारे में सुना है मेरे दो बेटे हैं एक उस्तरविदेश में मंत्री है और दूसरा यहां मद्रविदेश में शिक्षा मंत्री है तब ही से मैं उनकी सादगी का काया इसमें इसलिए समाचार पत्र के मालिकान पर कई मामले दच कर दिये गए इंदॉर प्रेस लब और बीजेपी महासाचित के लास विजेवरगे ने पुलिस प्रशासंती कारवाई की निंदा की है हनी ट्रैप को लेकर उजागर हो रहे फोटेज के मामले में संझा लोग स्वामी समहू के कई प्रतिष ठानों ऑफिस वा घर पर छापे मारने के साथ इंदॉर के चार ठानों में पांच एफायर डर्ज कर ली गई इसमें मानवत तसकरी, अवेद कार्तूस, नौकरवा करमचारियों की जानकारी छुपाने और आईटी एक्ट की धाराएं लगाई गई है पुलिस ने समहू के प्रवुख जीतु सोनी के बेटे अमिच सोनी को गिरफतार कर लिया है इंडॉर पुलिस और अन्य विभागों की इस पूरी कारवाई को हनी ट्रैप कांड से जोड़ कर देखा जा रहा है हनी ट्रैप गैंग से जुड़े अधिकारी हर बजन सिंग ने शाम को संझा लोगस्वामी की शिकायत की और कई विभागों ने कुछ ही देर में इस कारवाई को अंजाम दे दिया जो आदमी खुद इस पूरे कांड में संदिग्ध है उसकी शिकायत पर सरकार का ये एक्षन बताता है डाल में कुछ काला है लोगस्वामी और उसके मालिकों के अन्यसन स्थानों के दफ्तर पर सैखडो पुलिस कर्मियों ने एक साथ छापा मारा था SSP रुची वर्धन मिश्र ने कहा कि मामने की जाच की जा रही है संबंदित की तलाश की श्रेणी में ही के कार्याले में भी सर्च की गई जहां से विधिवत सर्च वारंट लेकर के सर्च की कारवाई की गई थी इसमें कुछ वहां से electronic devices वहां से जब्त हुई है जो की प्रक्रण से संबंधित होने की संभावना है और इसी के साथ वहां पर कुछ safe वहां पर पाई गया है जिसको seal बंद किया गया है और विद्वत पंचनावा बना करके उसको examine किया जाएगा फिलहाल इसमें पूश्टाच के लिए जो अमित सोनी नाम का जो अरूपी है उसको लाया गया था और उसके विरुद्ध आगे की कारवाई की जाएगा इस मामले में मध्यप्रदेश सरकार कट घरे में नजर आ रही है सवाल ये भी उठाया जा रहा है कि लोगस्वामी अखबार ऐसा क्या खुलासा करने वाला था जिससे सरकार इसकदर भेभी थी कि उसको कुछ ही घंटों में इस कारवाही को अंजाम देना पड़ा इंदौर प्रेस क्लब ने भी इस मसले पर सरकार को खरी-खरी सुनाई है और लोगस्वामी अखबार पर की सरकारी तलाबंदी की कड़ी आलोच ना की है बीज खरी-खरी-खरी-खरी-खरी-खरी-खरी-खरी-खरी-खरी-खरी-खरी-खरी-खरी-खरी-खरी-खरी-खरी-खरी-खरी-खरी-खरी-खरी-खरी-खरी-खरी-खरी-खरी-खरी-खरी-खरी-खरी-खरी-खरी-खरी-खरी-खरी-खरी-खरी-खरी-खरी-खरी-खरी-खरी- आए कि हानी ट्रैप में शामिल महिलाओं ने अपने हुसन जाल में फसा कर नब्धे से ज्यादा बड़े लोगों के वीडियो बनाए और उनके राज उगलवा कर उनसे रकम और ठेके हासिल किये। असकाल बैंक में जमा करने को कहा गया है। बैंक ने साफ तोर पर नोटिस में कहा कि अगर साथ दिन में राशी जमा नहीं हुई तो बैंक कुर्की की कारवाई कर सकती है। बेटों के इस लोन में एनपी प्रजापती खुद जमानतदार है। प्रजापती के दोनों बेटों के ऊपर 42 लाग का सर्ज है जिसको ततकाल जमा करने को कहा गया है। इलाबाद बैंक में प्रजापती के बेटे नीर प्रजापती को लगभग 21,54,000 रुपए की रिकवरी का नोटिस जारी किया है। तो वहीं दूसरे बेटे प्रीती प्रज प्रजापती खुद जमानतदार हैं। बैंक ने नोटिस मिलने के साथ दिनों के भीतर पूरी रकम जमा करने को कहा है। बैंक ने साफ कर दिया है कि अगर इस अवधी में राशी जमा नहीं हुई तो बैंक कुर्की की कारवाई कर सकती है। शहर के नान के पेट्रूल पम के पास चौराहे पर लगी शही चंद्रशेखा राजात की प्रतिमा उस चौराहे की पहचान बज चुकी थी। मगर बाज शहर की विकास किया है। और शहर का ट्राफिक सुगम हो जाम न लगे इस सोच के साथ शही चंद्रशेखा राजात की प्रतिमा वहां से हटा दी गई सभी ने शेहर के विकास के लिए इसका समर्थन भी किया मगर उस जगा अर्जुन सिंग की मूर्ती लगाना बड़ा सवाल खड़ा करती है क्या आप ट्राफिक में बाधा नहीं आएगी जाम नहीं लगेगा और सवाल ये भी है कि शहीद चंद शेखर आजाद की प्रतिमा हटाना शेहर के विकास के लिए जरूरी था तो अर्जुन सिंग की प्रतिमा वहां क्यों लगाई जा रही है और अगर शेहर में कोई समस्या चुराहे पर प्रतिमा लगाने से नहीं हो रही ट्रैफिक जाम नहीं हो रहा सब कुछ सुगन है तो वापस से शहीद चंदर शेखर आजाद की प्रतिमा क्यों नहीं लगाई जा रही अर्जुन सिंग की प्रतिमा वहां क्यों लगाई जा रही है सवाल ये है कि क्या अर्जुन सिंग ने इस देश के लिए शहीद चंदर शेखर आजाद से बड़ा काम किया है शहीद चंदर हटाने पर हमने विरोध नहीं किया था मगर हमारा विरोध अर्जुन सिंग की प्रतिमाल लगाने पर है जो हम किसी भी हाल में सुखार नहीं करेंगे उन्होंने चेतावनी देते हुए कहा कि अगर मांग नहीं मानी गई तो देश भर में धर्ना देंगे आज हम बताएंगे शाम तक की क्या करना यह सरकार की प्रतिकरी आती है अभी तक तो नहीं आई है हम हर पल उम्मीद बांध कर बैट्टे हुए है यदि शाम तक भी हमारे पास कोई आककर मैसे जाता है सरकार का तो हम विरोध नहीं चाहते हम नहीं चाहते हम नहीं चाहते हम करना ही नहीं चाहते हम किसी सरकार के विरोध में नहीं है हम शहीद के परिवार के हम सब के मित्र हैं हमारा कोई दुश्मन नहीं लेकिन जो शहीदों पर आचाएगी तो हमारे सब विरोधी हम सब के दु प्रिक के बाद आपका सवागत है हैदरबाद दुश्कर्म पर जगत गुरु शंक्राचारे सरुपनन स्वरस्वती ने कहा आज स्कूल और कॉलेज में नारी के सम्मान की बाते नहीं बताई जाती हैं जिसके यह सब परिणाब हैं समाज इतना विक्रत हो रहा है कि लोगों में आपराद बोध खत्म हो गया है गोटे गाओं के परमहंसी गंगा आश्रम इस्थित मनीदीप में जोतिश पीठादीश्वर एवं द्वारका शारदा पीठादीश्वर जगत गुरु शंक्राचारे स्वामी सरुपनन स्वरस्वती ने हैदराबाद में हुए दुषकर्म की घटना पर अफसोश जाहिर किया और कहा हमारे देश की शिक्षा में नारी का सम्मान नहीं सिखाया जा रहा है आज स्कूल और कॉलेजों में नारी के सम्मान की बाते नहीं बताई जाती रमायन महाबारत की कथाय नहीं सुनाई जाती हम बच्ची को कन्या महिला को दुरगा और बुजर्ग को मा का दर्जा लेकिन अब संस्कारों में कमी आ रही है, लोगों में अपराद बोध नहीं बचा है, इसलिए अपराद करने के बाद इसे छिपाने के लिए हत्या की जाती है। हमारी स्कूलों में कालिजों में इसे बाते नहीं बताई जा रहे हैं, पर हमारे महा भारत की कसा सनाई जाती, कि जिनारी के अपमान के करने कोरों का मिनास हो गया। अपराद बोध से ही दोश रुकेंगे कि बद दन्वी के बहसें नहीं रुकती हैं, क्योंकि अपराद करने हमारा गी सोचकर अपराद करता है कि हम वो कोई देखने वारा नहीं है, वो साक्ष मचाता है। एक्सिदेंट में घायल हुए युवक को अस्पताल पहुचाया दरसर। शिवराज फोपाल के बियाईटी रोड से जा रहे थे, तभी फोपाल के पांच नंबर स्टॉप पर रहने वाले युवक का एक्सिदेंट हो गया, एम्बुलेंस आने में देरी हो रही थी, इस परतलब है कि पिछले दिनों भी शिवराज सिंग ने इस तरहा एक युवक की रोड एक्सिदेंट में घायल होने पर खुद एम्बुलेंस से अस्पताल पहुचाया था। बना कर फाइरिंग की, दो गोली उसके घुटने और उसके नीचे पैर में लगी, जिसके बाद वे वही गिर गया लेकिन उसके दो साथी फरार हो गये। पर तोड़ गोलिया मार कर हत्या कर दी गई थी। तभी से हत्याकांट के मास्टर माइंग गैंस्टर पर माल सिंग सोमर की तलाश की जा रही थी। कई बार उसकी लोकेशन गोलिया के आसपास मिली लेकिन वे पकड़ा नहीं जा सका। शनिवार को उसकी लोकेशन डियस्टी क्राइम रतनेश तोमर को मिली। पता लगा कि वे मुरेना की तरफ जा रहा है जिस पर उसकी घेरा बंदी की गई। गवालियर सहर में लंबा आपराधिक रिकार्ड है लगभग 26 अपराधिक प्रक्रह उसके विरुद्ध दर्श है। परमाल सिंग तोमर और उनके गैंग के द्वारा दिनांग 10-7-19 को गवालियर सहर में प्रॉपर्टी डीलर और कारोबारी मिस्टर पंकस सिकरवार की हत्या की गई थी। जिसमें परमाल सिंग तोमर एक नानुजद अभ्यूक्त है। उस घटना के पशाद परमाल सिंग तोमर फरार थे जिनकी गिरफतारी के लिए काफी प्रयास किये गए गिरफतार ना होने पर उनके विरुद्ध 10,000 रुपे का इनाम गोशित किया गया था गिरफतारी के लिए। परमाल सिंग्त उमर्क का गिरिफ्तार किया जाना और उनके विरुद्ध इस तरह की प्रभाव साली कारवाई किया जाने से ग्वालियर सहर के लाइन ओर्डर में सुधारा आएगा और इसमें आपराधिक गैंग की गद्विधियों में प्रभावी अंकुष लगेगा. परमाल के पास ते एक 32 बोरवा एक 9 एमन की पिस्टल मिली है. मुटभेड में परमाल को पकड़ने वाली टीम को एडीगी जाजबावू सिंग में बढ़ाई देकर प्रुस्कित करने की घोशना की है. पंकच और परमाल गैंग्स के बीच करीब 3 सालों से दुश्मनी चली आ ही थी. परमाल ने 16 साल की अमर में अपराज जगत में कदम रखा था. तब उसने पहली हत्या को इंजाम दिया था. इसके बाद वे गॉलियर ने गैंग्स्टर के रूप में उप्रा. उसने कम समय में अपराज की दुनिया में पहचान बनाई और शाड परशूटर के नाम स पहचाना जाने लगा. अभी उस पर हत्या के चार मामलों सहित कुल 26 लूट हत्या, हत्या के प्रयास, फाइरिंग, आम एक्ट के मामले दख हैं. गांजा तसकरों की लगातार धर पकड़ से परेशान तसकरों ने अब गांजा तसकरी का एक अनोखा ही तरीका एजास कर लिय गांजा तसकर एक व्यक्ति को आक्सीजन मास्क लगा कर अमबूलेंस एक गांजा तसकरी कर रहे थें. लेकिन इसके बाद भी गांजा तसकर पुलिस के हट्ते चड़ गए. अमबूलेंस में नकली मरीज को आक्सीजन मास्क लगा कर गांजे की तसकरी की जा रही थी. इस अ दलपूर की ओर से आ रही है अम्बूलेंस की तालाशी ली जिसमें एक मरीज लेटा हुआ था जिसे आकसिजन लगा कर यूबक वहां बैठे हुए थे और ड्राइवर लगातार अम्बूलेंस का सायरन बजा रहा था तालाशी के दौरान 40 किलो गांडा बरामद हुआ है रात भी एक टाटा इंडिका कार से एक आरोपी 38 किलो गांडे के साथ गरफता हुआ था जो की रायपूर का निवासी बताय जा रहा है आए दिन खबर चलाने को लेकर पत्रकारों पर हमले हो रहे हैं जमीनी विवाद को लेकर सोशल मीडिया पर खबर लिखना एक पत्रकार करवा ही सामने आए कमलना सरकार में पत्रकारों के साथ आए दिन दुर्वेवार की घचनाई सामने आ रही हैं पत्रकारों को अब खबर लिखना और दिखाना मेहंगा परता जा रहा है जमीन विवाद की खबर चलाने के बाद एक पत्रकार को अगवा कर लिया गया पत्रका जान अग्याद दो नगाप Uhr बद्धमासों ने पत्रकार का मंचाह वीडियो बना लिया। चिबनैपरों ने पत्रकार को खबर लिखने के लिए धंकाया और जान के मानने की ढंकी भी। साथ ही संझोता ना करने पत्मी के छत्तर लगवाने की भी। बदमासे के साथ आए एक व्यक्ति में पूरे मामने का खुलासा किया है करके कार में अपने बलोरों में बैठा लिए मैं वहां पर किसी को पहचान नहीं पाया कि कौन है कि कौन नहीं है इसके बाद वहीं पर उन्हीं का एक सदस छूट गया और मुझे वहां से बैठा करके लाया गया और बैठाने के बाद पुरेल कमरे में मुझे बंद किया गया बंद जैसे उन्होंने बंद किया मेरे साथ मार पिट सुरू कर दिये उन्होंने ये बोला कि तुम्हारी चाची मेरे खिलाब और मेरे 6 भाईयों के खिलाब जमीनी मार पिट के संदर्व में मुकदमा कायम करवाई है वो जूटा मुकदमा है और न्याले में जो आजिका दाय और उसमें मेरी गलती स्रीमान जी बस इतने थी कि मेरे चाचा याज का दायर किये थे देवसर न्याले में और मैं उस आरूपी के खिलाफ खबर चलाई थी और उसी को लेकर उसने मार्पित मेरे साथ किया और यहां तक कि बोला कि बाहर जाके तुम पत्रकार हो जिगायत तो लोग पकड़ के गाड़ी में डाल दिये तो लोग पकड़ के गारी में डाल दिये उसके बाद मेरे को हाथ पकड़ की तानने लगे त्रिन गाड़ी में तानने के लिए तो मैं घिर गया त्मधा दर्क मारा में अगर चोर आता तो मैं रहरी रहरी भागता ना इस पूरे मामले में साराई पुलिस द्वारा कोई ठोज कदम नहीं उठाय जा ठाना प्रभारी इस मामले को हलके में लेते हुए फायर तक दज़ करना मुनासिब नहीं समझा बल्कि उल्टा पत्रकार के उपर मुकादमा दज़ कर जिया अब पत्रकार में एडिस्नल AST प्रदीप शेंडे से मिस्तक्ष जांस की मांगी है इस पूरे मामले में एडिस्नल AST का कहना है कि हर डिन्दू पर हम जांस करेंगे अगर पत्रकार पर हमला हुआ है तो R.O.P. जो भी बक्षे नहीं जाएंगे करगोन में कस्रावद मार्पर सुंबार को एक टेंकर आग की चपेट में आगया आग बुझाने का प्रियास किया लेकिन जैसे ही आग की लप्तों ने विक्रा दूप धरन किया ड्राइवर वा अन्य लोग टेंकर को छोड़ कर भागें आग पर काबू करने के लिए पहुंची फाइब गेट ने घटना इसल पर पहुंचे में गाउं टियाई को टक्कर मार्टी जिससे उनके पैर में छोट आए है कफरवाद मार्ग पर इंद्रे टेकडी के पास चलती टेंकर में अचानक आग लग गई रोड पर अचानक ऐसा हाथ साथ देख कर लोग भी सहन गए और आग बुझाने का प्रयास कने लगे लेकिन जैसे ही आग की लगटों ने जित्कराल रूप धारंग किया तो ड्राइवर वा अनिलोग टेंकर को छोड़ कर भागे और तकाल फाइब गेज को भी सुझित किया इस दौरान सड़क के दूनों और करीब 8 किलोमीटर तक लगवा जाम लगा रहा आग लगने के कारणों के बारे में अभी जानकारी नहीं मिली है लेकिन शौट सरकित के कारण आग लगने के आशंका जटाई जा रही हैं टेंकर में लगी आग पर फाइब गेज में बड़े मुश्ची से काबू पाया इसी जीज आग पर काबू करने के लिए पहुँची फाइब गेज में घटना इसकल पर पहुँचे में गाउ टियाई को तक्कर मार दी जिससे उनके पैर में चोटा गई इसके बाद डायल जारी है जवा में शिक्षक संगोष्ठी एवं इसने सम्मेलन कारिक्रम का आयजन किया गया इस दोरान कॉंग्रिस नेता सिधार तिवारी ने कहा कि कवन्ना सरकार प्रदेश में शिक्षा विवस्था को सुधारने के लिए भड़सक प्रयाब कर रहे हैं सरकार शिक्षिको इस कारिक्रम के मुख्य अतिती रहे कॉंग्रिस नेता सिधार तिवारी ने बताया कि कवन्ना सरकार शिक्षा के स्तर को सुधारने के लिए हर प्रयाब कर रही है जो भी परिशानिया है वो सरकार तक पहुँच जाएंगी और प्रयास किया जाएगा कि हर जाइज मांग मुख्य अतिती को मुख्यमंत्री के नाम ग्यापंच्वपा इस दोरान सिधार्थ ने पूर्व की शिवराज सरकार पर जमका निशाना साथा और कहा कि पूर्व मुख्यमंत्री शिवरा सिंग चोहान ने शिक्षा विवाग को ट्रांसफर उद्योग बना दिया था कुछ भी हूँ जो मेरी दाल रोटी चलती में तो इस द्योग नहीं था जो भी कुछ है सिर्थ मैं अपनी पढ़ाई के लाजी दिमाने के लिए तो इतना पावित रिशेट रही है कि और इसको शिवराज सिंग चोहान जी ने एक ट्रांसफर प्योग बना दिया था बना द सिक्षकों को समान जिर्मार करने का जो कार्व होता है उसको छोड़ करके सब्सक्राइब के सुप्रसिद कैप्टन रूप सिंग स्टेडियम पर प्रशाशन एकादस्ट और पत्रकार एकादस्ट के बीच मैच रिपूर्ट्ट्रिक्स मैच खेला गया पहले खेलते हुए प पिच्यानवे रन बना कर प्रशाशन की टीम ने नौव विकेट से हमेजी किया इसमें मैन ओफ दी मैच प्रशाशन की टीम के ओपनर एस को रिपूर्ट्रिक्सी बने प्रशाशन की टीम ने टॉस जीता और फिल्टिं ली और पत्रकार एकादस्ट को पहले बैटिंग का मैदान पर एक भी पत्रकार कलम की तरहां बल्ला नहीं चला पाया लेकिन प्रशाशन की ओपनिंग जोड़ी कि शोर कन्याल और एस कुरेशी के रूप में उतरी उसके बाद कुरेशी और संजीव सिन्हा ने 92 रन तक साज़िदारी की उसके बाद उतरे एक अलेक्टर अनरा करें अनावचारिक मौकों से एक अपना एक अच्छा भी होता है का आईस-ब्रेकिंग माता है और आगे एक अच्छा संबन्द बंदें जीवन में खेलों को बहुत मैट होता है और खेलों के परति लोगों जागरू करने के लिए जो भिन प्रयास होते है उसके क्रम में मैतरीपून मैच में पुलिस और प्रशाशन की अधिकारियों ने इसे एक अच्छी पहल बताया और कहा मेडिया और प्रशाशन के बेशिताल में बना रहे और इसी तरहा सब्भावना पुड़ बातावन रहे ये उसी का एक प्रयास है मैच में प्रशाशनिक अधिकारियों के चौके चखके और पत्रकारों के आउट होने पर आकरशा कमेंटरी की जा रही थी मैत्रिपूर मैच का पत्रकारों और प्रशाशनिक अधिकारियों ने जम कर लुथ होताया इस बुलेटिन में फिल हाल इतना है आप देखते रहे ही रखा ल्यूज दखल आपके हक में आप देख रहे है दखल न्यूज